नमस्कार, आप सभी का स्वागत है दूरदर्शन मेघालय में पुनः। कार्यक्रम है कवि सम्मेलन और मैं दायाफिरा खारसाती लेकर आ रही हूँ कार्यक्रम Yuva Kavya Sammelan। हमारे साथ जो बैठे हुए हैं, पहले ईस्टरसन सौतुन,
नमस्ते।
ये नेहू के शोधार्थी है हिंदी विभाग के और बहुत ही उम्दा और बहुत अच्छे कवि है, स्थानीय कवि है। और उनके बगल में बैठी हुई है बाला जबलुत नौधार, वो हिंदी की छात्रा रही है और हिंदी में कविता लिखने में वो शौकीन है, शौक है उनका। और उनके बगल में बैठी हुई है इबान पंतंगन क्षियार, वो शिलोंग कॉलेज की हिंदी की छात्रा है और वह भी बहुत अच्छी कविताएं लिखती है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। शुरुआत करने से पहले कुछ लाइनें मैं पेश करना चाहूँगी। कविता की रियासत में हम सब एक साथ आए, भावनाओं के रंग बिखेरे, सभी को खुशियां लाए। कवि सम्मेलन की शुरुआत करते हैं। आज हम एक साथ मिलकर कविता की धारा में बहते हैं, हर दिल को छूने का संकल्प हम लेते हैं। तो चलिए खुशी के साथ और बहुत ही, अ, खुशी मन से इस युवा कवि सम्मेलन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं आमंत्रित करती हूँ ईस्टरसन सौतुन को, वो अपनी कविता पेश करें। आपका स्वागत है।
धन्यवाद डाया जी। जो मैं आज इस कविता का पाठ करने जा रहा हूँ वो कविता मेघालय या फिर खासी समाज से संबंधित है, जो कि ऐसा माना जाता है कि खासी समाज मातृवंशीय है, फिर भी यहाँ में कुछ स्त्रियों के अधिकार में उनके अधिकार नहीं मिलता है, इसलिए मेरा, मैंने इस कविता को लिखा है। इस कविता का नाम है अब पिंजरे तोड़ने का समय। सदियों तक बंद रहे हम, अब इस बंद पिंजरे को तोड़ना है, फिर आसमान की ओर जाना, खुली हवा खाना। तोड़ते तोड़ते थक गए हमारे हाथ, कब तक इस पिंजरे में रहना।
क्या बात है।
मुझे दुनिया को जानना और दुनियादारी देखना। थक गए तोड़ते तोड़ते हमारे हाथ, ये पिंजरे वो घर है जहाँ शिक्षा प्राप्त नहीं कर सकती बालिकाएं। ये पिंजरे वो समाज है जहाँ स्त्री को नहीं मिलता अधिकार।
ये पिंजरे वो गांव है जहां स्त्री को मतदान का अधिकार नहीं। ये पिंजरे वो ग्राम है जहां स्त्री नहीं बन सकती ग्राम सेवक। ये पिंजरे वो धर्म है जहां स्त्री को समान अधिकार नहीं। ये पिंजरे कब तक रहेंगे? आ गया समय इसे तोड़ने का। आओ सभी मिलकर तोड़ें, तोड़े ये रूढ़िवादिता, तोड़े ये मानसिकता, तोड़े ये आडंबर, तोड़ेंगे इस पिंजरे के स्तंभ को। अब पिंजरे टूटेंगे। आओ देखो एकत्रित हो रहे जनता, आओ देखो वो पिंजरे अब टूटेगा। धन्यवाद।
बहुत बहुत अच्छे। जैसे हम सभी को पता है और जो इस कार्यक्रम को देख रहे हैं उनको भी यह जानकारी होगी, या जिन्हें जानकारी नहीं है उनको बताने की ज़रूरत है कि खासी समाज जो है वो मातृसत्तात्मक समाज नहीं है बल्कि मातृवंशीय समाज है। लेकिन इस मातृवंशीय समाज में रहते हुए भी कुछ या फिर कहे बहुत कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो यहाँ की महिलाएं नहीं कर पाती है या यहाँ की महिलाएं उस चीज़ को, अ, उन, वो नहीं पा पाती है। तो ईस्टर जी के इस कविता के माध्यम से मुझे लगता है कि, अ, एक तरह का, अ, एक तरह का एक, अ, उजाला या एक तरह का, अ, उन्होंने संकेत दिया है कि हमें किस तरह का के समाज की कामना है, हम इस समाज में किस तरह की महिलाएं के जो हक है वो हम किस तरह के चाहते हैं। चलिए खैर आगे बढ़ते हैं और, अ, चलते हैं बालाजब लुट के, अ, बालाजब नोंगधार जी के, अ, कविताओं की ओर। अ, बालाजब, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस कार्यक्रम में। आप अपनी कविता सुना सकते हैं, आपका स्वागत है।
जी धन्यवाद मैम। तो मैंने यह कविता इसलिए लिखी है, इसलिए प्रेरित हुई है जब मैं अ, अप्रैल के महीने में आर्मी पब्लिक स्कूल में इंटर्नशिप के लिए गई थी, तो उसी से प्रेरित, प्रेरित होके मैंने यह कविता लिखी है। और इस कविता का शीर्षक है नई अध्यापिका। निकलती है वह सवेरे सवेरे, पहुंचती है विद्यालय में सबसे पहले। नहीं मिलता है उनको आराम, करती है मेहनत सुबह से शाम। बच्चों को पढ़ाने के लिए अपनाती है वह कई तरीके। व्यस्त वह रहती है हमेशा, अपने लिए समय कभी नहीं मिलता। कक्षा में आई वह मुस्कुरा मुस्कुरा कर, देखते ही बच्चों को न लगा डर। बच्चे करते हैं बहुत ही शैतानी, परंतु उन्होंने कभी हार नहीं मानी। कक्षा में लेकर जाती है कॉपी किताब, बच्चों के सवालों का देती है डटकर जवाब। पढ़ाते समय दिखाती है अपना जोश, उन्हें देख के बच्चों के उड़ जाते हैं होश।
कक्षा से पहले खुद को करती है तैयार, छात्र उनके कक्षा के लिए करते हैं इंतजार। अंत में वह देती है उन्हें गृह कार्य, सभी विद्यार्थियों को यह करना है अनिवार्य। अच्छा लगता है उन्हें पढ़ाना और सिखाना, अध्यापिका बनना था उनका सपना। सभी बच्चों को वह लगती है प्यारी, इसलिए तो कहलाती है सबकी दुलारी। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद बालाजब। एक जो नई अध्यापिका होती है, एक जो नया अध्यापक होता है, जब वो शुरुआत करता है एक अध्यापक और अ-, एक अध्यापिका के रूप में स्कूल जाता है या स्कूल जाती है, तो जो एक नया जोश उनके अंदर होता है, जो एक, अ, हम अध्यापक या अध्यापिका होने के नाते हम ये चीज़ समझ सकते हैं कि हम जब स्कूल जाते हैं तो किस तरह हम उस चीज़ को, अ, बहुत मन लगा के काम करने, अ, कर, करने के लिए जाते हैं, और या फिर हम कह सकते हैं प्रण करते हैं अध्यापक और अध्यापिका बनकर। तो ये जो कविता है बालाजब जी का, मुझे उम्मीद है कि जो इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, जो भी सारे अध्यापक और अध्यापिका, अ, देख रहे हैं इस कार्यक्रम को, वो इस कविता से अवश्य प्रेरित हुए होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद बालाजब जी। अ, हम आगे बढ़ते हैं और हमारे साथ बैठी हुई है इबान पंतंगन क्षियार, वो भी अपनी, अ, कविता प्रस्तुत करेंगी। आपका स्वागत है इबान।
धन्यवाद मैम। मेरी जो एक कविता लिखी है वो प्रकृति को की सुंदरता को देखकर उसके जो सौंदर्य से प्रभावित होकर लिखी है, जो कि जिसका शीर्षक है प्रकृति में सौंदर्य खोजें। इस कुछ इस प्रकार है।
बहुत अच्छे,
प्रकृति को देखकर वह मुस्कुराती है और कहती है, यही मेरा सच्चा प्रेमी है। उसकी सुंदरता और आकर्षण बहुत मंत्रमुग्ध करने वाली है। चहकते पक्षियों के गीत, नदी की प्रवाह की आवाज़, ठंडी हवाओं की लहर, ये सब मन को शीतलता देने वाली होती है। वह आकाश में देखकर सोचती है, यह ईश्वर का सबसे अद्भुत कला है। समझ सकता कोई भी नहीं, लेकिन सिर्फ देखकर देखकर महसूस किया जा सकता है। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद इबान, बहुत ही अच्छी कविता। जिस जगह में हम हैं, मेघों के आलय में, इबान ने बहुत ही सुंदर तरीके से उसको प्रस्तुत करने की कोशिश की है कि एक सुंदर लड़की, एक लड़की जब पूरे वातावरण को देखती है तो क्या उसके मन में भावनाएं उठती है, बहुत ही अच्छे तरीके से प्रस्तुत किया गया है। बहुत धन्यवाद इबान। चलिए आगे बढ़ते हैं और पुनः मैं ईस्टर जी के कविताओं पर आना चाहूँगी, उनकी कविताओं को सुनना चाहूँगी और मुझे उम्मीद है आप सभी भी, आप सभी उत्सुकता के साथ इंतज़ार कर रहे होंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और पुनः कवि-, अ, कविता सुनते हैं ईस्टर सनसौतुन के, अ, मुजुबानी। आपका स्वागत है पुनः।
ये जो दूसरी कविता मैं पढ़ने जा रहा हूँ, ये कविता हमारा देश में जो उथल-पुथल हो रही है, अशांति फैल रही है, उसके ऊपर मैंने लिखा है। लिखा ये नहीं कि मेरे पास उत्तर भी नहीं है कि क्यों जल रहा है देश, क्यों अशांति है इस देश में, लेकिन कुछ वहाँ से जो देश में जो हो रहा है वहाँ से मतलब दुखी होकर मैंने इस कविता को आप सभी लोगों के सामने में प्रस्तुत करना चाहता हूँ। तो इस कविता का शीर्षक है जलना तो तय था। जल रहा है सृष्टि भूमंडलीय ऊष्मीकरण से, जल रहा महाद्वीप राष्ट्र के आपसी मतभेद से, जल रहा देश राज्यों के बीच में, जल रहा राज्य भाषा के नाम में, जल रहा राज्य धर्म के नाम में, जल रहा राज्य क्योंकि शायद जलना तय ही था, जल रहा राज्य क्योंकि शायद जलना तय ही था। महाभारत हुई थी, महाभारत हुई थी, अब फिर से हो रही है। चीरहरण हुई द्रौपदी का नहीं, चीरहरण हुई द्रौपदी का नहीं। जो वर्तमान काल में जो चीरहरण हुई है फिलहाल कुछ समय पहले, वो द्रौपदी का नहीं हुआ, लेकिन ऐसा था कि कविता चीरहरण हुई द्रौपदी का नहीं, इस बार देख रही द्रौपदी रुक्मणी का चीरहरण, रुक्मणी के चीरहरण को, क्योंकि जलना शायद पहले से ही तय है। महाभारत हुई थी, अब फिर से हो रही है। महाभारत हुई थी, अब फिर से हो रही है। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद ईस्टर जी, बहुत ही खूबसूरत कविता, बहुत ही दुखदाई हम कह सकते हैं। समाज में जो कुरीतियाँ, समाज में जो समस्याएं चल रही है, जैसे इन्होंने कहा कि देश जल रहा है, हम सबको पता है बहुत सारी समस्याएं हम पूर्वोत्तर में देख रहे हैं, हम पूरे देश में देख रहे हैं कि पूरा, पूरा देश जो है वो आत्मिक रूप से जल रहा है। वो हम कई जगह पर देख रहे हैं कि हमारा देश अलग-अलग रूप में जल रहा है। हम यहाँ स्त्री के तौर पर या महिलाओं के तौर पर हम देख रहे हैं कि इन्होंने जैसे महाभारत के की जो द्रौपदी उनके बारे में वर्णन किया है, लेकिन वो आज हम देख रहे हैं कि ये सब चीज़ें हो रही है और हमारा म-, एक स्त्री होने के नाते, एक महिला होने के नाते हमारा मन भी जल रहा है कि हमारी बहनों के साथ, हमारी बेटियों के साथ, हमारे जो माताएं हैं उनके साथ तो अत्याचार हो रही है, साथ ही हमारे भाइयों, हमारे पिताओं और हमारे पुरुषों के साथ भी अलग-अलग तरीकों से बहुत सारी अन्याय हो रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद ईस्टर जी, आपने एक तरह से वो सब चीज़ें याद दिलाया है कि हमें आगे बढ़ना है और इन चीज़ों को एक, इन चीज़ों के लिए एक समाधान जो है वो सोचना है और युवाओं होने के नाते हमें, हमें आगे बढ़ना है और इन सब चीज़ों को ख़त्म करने की कोशिश करनी है। खैर, आगे बढ़ते हैं। इस कम-, कवि सम्मेलन में अगली जो कवित्री है हमारे साथ, जैसे आप सभी को पता है, बालाजॉब जी है हमारे साथ और वो अपनी कविता प्रस्तुत कीजिए।
जी धन्यवाद मैम।
आपका स्वागत है।
तो मेरी दूसरी कविता का शीर्षक है ज़िंदगी। कोई कहता है ज़िंदगी सुहाना है, कोई कहता है ज़िंदगी कड़वा है, कोई कहता है ज़िंदगी मामूली है, तो कोई कहता है ज़िंदगी एक सफ़र है। ज़िंदगी का सफ नज़र सबका होता है अलग, कोई इसे मानता है स्वर्ग तो कोई नर्क। हर कोई मिठास या कड़वापन झेलता है, पर हमें आगे बढ़ते रहना है। उदास ज़िंदगी कोई जीना नहीं चाहता, खुशहाल ज़िंदगी बिताना होता है सबका सपना। कभी हंसते हैं तो कभी रोते हैं, लेकिन हार हम कभी नहीं मानते हैं। कठिनाई आने पर हमें कभी नहीं है रुकना, परंतु करना है उसका डटकर सामना। जी भर कर जी लो ये ज़िंदगी, न जाने कब क्या मोड़ ले लेगी। अपने लिए ज़िंदगी जीना है बहुत ज़रूरी, आखिर में मायने रखती है अपनी खुशी। जीना है हमें अपने वास्ते, सभी के होते हैं अलग-अलग रास्ते। ज़िंदगी में ऊंच नीच होता ही रहता है, इसलिए हमें हमेशा सतर्क रहना है। पल भर कर जी लो ये ज़िंदगी, क्योंकि वापस लौटकर कभी नहीं आएगी। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद बालाजॉब। एक तरह जहां ईस्टरसन सोतुन जी ने देश में बहुत सारी सामाजिक सुविधा, जो सामाजिक समस्याएं हैं उसकी चर्चा की है और जो जूझ रहे हैं उन समस्याओं से उनका जीवन एक तरह से रुक जाता है। लेकिन एक तरह बालाजॉब जी कहती है कि जीवन में चीज़ें रुक जाती है, लेकिन ये जीवन है, हमें आगे बढ़ते रहना है, हमें चीज़ों को एक सकारात्मक रूप में देखना है और चीज़ों को हमें जो खराब चीज़ें हैं, जो चीज़ें, जो अ-, जो समस्याएं हमने देखी है उससे आगे बढ़ना है। लेकिन उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम, हमारे अंदर एक एकता की भावना हो, ह-, एक समाज को एक कोई एक प्रतिनिधि तो ठीक है, लेकिन हमें एक साथ ही एक दूसरे का हाथ पकड़ के ही हम आगे बढ़ पाएंगे। इस काव्य सम्मेलन को आगे बढ़ाते हैं और हमारे साथ, जैसे आप सभी को पता है, इबान पंतंगन क्षर जी बैठी हुई है, तो उनकी कविता हम सुनते हैं। इबान, आपका पुनः स्वागत है।
धन्यवाद मैम। मेरी जो दूसरी कविता की जो शीर्षक है वह है मेघालय की सुंदरता। कविता कुछ इस प्रकार है। ऊंच शिखरों पर घने बादल, मेघालय की यह धरती है प्यारी। जंगलों की गहराइयों में बसी, प्राकृतिक सौंदर्य से भरी बातें सुनाती। बारिश के गीतों में बसी यह जिंदगी, प्रेमी यात्रिकन का दिल चुराती। चमकते सितारों से संजीव हो रातें, चमकती है यहाँ हर एक बिताई बातें। अद्भुत झीलों की खोज में निकले, दर्शनीय प्राकृतिक सौंदर्य को खोजे। मेघालय की, की गोदी में छिपी खासियतें, हर एक पल यहाँ है जीवन की अनमोल रचना। प्रकृति की गोदी में बसा यह परियों का देश, बादलों के साथ खेलते यह हर मनुष्य का मन। मेघालय की यह धरा है अनुपम अद्भुतता, जो सबको आकर्षित करती है अपनी मधुरता। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद इबान। ये युवाओं का जो कवि सम्मेलन है बहुत ही अच्छा चल रहा है, इसलिए हम इसको और आगे बढ़ाते हुए मैं पुनः ईस्टरसन सोतुन जी को आमंत्रित करती हूँ कि वे अपनी कविता सुनाएं।
ये जो तीसरी कविता इस, अ, कवि सम्मेलन में मैं पढ़ने जा रहा हूँ या उसका पाठ करने जा रहा हूँ, वो है एक विकास या फिर डेवलपमेंट के विषय में कि सभी लोग चाहते हैं कि डेवलपमेंट हो, विकसित हो, हम लोग, हमारा राज्य विकसित हो, हमारा घर थोड़ा सा डेवलप हो, ये सब हम लोग चाहते हुए भी लेकिन हम कहीं ना कहीं पे कुछ दाव लगा देते हैं। इस, अ, विकास होने में या फिर विकसित होने में हम कहीं ना कहीं कुछ चीज़ों का दाव लगा देते हैं। तो, तो यहाँ से प्रेरित पा करके या फिर मैंने विकास की और एक ऐसे शीर्षक की कविता लिखे हैं जिस, जिसका पाठ इस प्रकार है। मनुष्य चाहते हैं विकास, मैं भी चाहता हूँ। मनुष्य चाहते विकास, मैं भी चाहता हूँ। किसके दाव पर चाहिए हमें, किसके दाव पर चाहिए हमें। विकसित होना चाहते सभी, विकसित होना चाहते सभी, किस लिए? केवल वाहन, इमारतें, केवल सड़क, केवल रेल, केवल जहाज, हवाई जहाज। कीमत किसके लगाएंगे, कीमत किसके लगाएंगे? आने वाले पीढ़ियों का। किस्मत किसके लगाएंगे? आने वाले पीढ़ियों का।
विकसित होना खराबी नहीं, विकास से पहले चाहिए हमें। अब जो यहाँ में है कि विकसित होना कोई खराबी नहीं है, लेकिन विकास से पहले या फिर विकास करने से पहले हमें इन चीज़ों का ध्यान में रखना होगा। विकास से पहले चाहिए हमें सृष्टि से आत्मीयता, सृष्टि से आत्मीयता। ये आत्मीयता पेड़ों, नदियों, पर्वतों, जीव जंतु से प्रेम। सृष्टि से आत्मीयता, ये आत्मीयता पेड़ों, नदियों, पर्वतों, जीव जंतुओं से प्रेम। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद ईस्टर जी। बहुत ही खूबसूरत कविता। इन्होंने सामाजिक जो समस्याएं हैं पर्यावरण से जुड़े हुए इसको सामने रखा है और कहा है कि ठीक है, हमें विकसित होना है, हमारे समाज को विकसित होना है, लेकिन हमारे पर्यावरण को दाव पर रखकर नहीं, क्योंकि ठीक है हम विकसित हो रहे हैं, लेकिन हमारी जो हम, हमारी जो आने वाली पीढ़ी है उनका क्या। हमने पेड़ तो काटे हैं, लेकिन जो हमारे आने वाली पीढ़ी, आने वाली जो पीढ़ी है उनका क्या होगा। या फिर अगर हम पहाड़ काट रहे हैं, या फिर हम जो नई नई इमारतों की जगह के लिए हम पेड़ों को काट रहे हैं, हमें नहीं करना है। अगर हम एक पेड़ काटते हैं तो हमें दस पेड़ लगाने चाहिए। इस कह सकते हैं कि इस इस जो इन्होंने एक तरह का कह सकते हैं मूल्य, एक मानव मूल्य हमें सिखाया है, इसको आगे बढ़ाते हुए हम बालाजब के जो कविता है वो सुनेंगे। और पुनः आपका स्वागत है बालाजब, आपकी कविता कविता आप प्रस्तुत कर सकते हैं।
जी धन्यवाद मैम। तो मेरी यह कविता का शीर्षक है माँ। इस कविता का इस इस कविता को लिखने के लिए मुझे मेरी माँ से मुझे प्रेरणा मिली है। माँ से प्रेरित होकर ही मैंने यह कविता लिखी है, जिसका जो कुछ इस प्रकार है। माँ की ममता बेजोड़ और अद्भुत, उनके बिना जीवन लगता अधूरा सा। प्यार और खुशियाँ वे हमें हमें देती है सदा। माँ की ममता दुनिया की सबसे बड़ी प्रेमिका। माँ तू ही जीवन की मिठास, तेरी ममता में बसी खुशियाँ हर रास। जन्म से लेकर बड़े होने तक तेरी देखभाल में ही मिलता सुख का राज। माँ की ममता अनमोल है, उसके बिना जीवन अधूरा है।
वो होती है सबकी चाहत, उसके बिना जीना अधूरा है। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद बालाजॉब, बहुत ही अच्छी कविता। सच में हमारी ज़िंदगी माँ के बिना अधूरा है। माँ ही है जो हमें हर वक्त सही लगती है। माँ हमेशा सही होती है हमारे लिए, और माँ के लिए हम जितने भी बड़े हो जाए लेकिन हम वही छोटे बच्चे होते हैं। हम घर जाते हैं तो हमें खाना खिलाती है और हमें वैसा ही प्यार करती है जैसे वो हमें जब हम पैदा हुए थे तब करती थी। और माँ पूरे विश्व में सबसे अच्छी है हमारे लिए। माँ की जो ममता है वह हमारे लिए सब कुछ है। हम थक हार कर इस समाज से, इस दुनिया से जब थक जाते हैं, हार जाते हैं, हम नहीं लड़ पाते हैं, लेकिन अगर हम दूर भी रहते हैं, एक म-, माँ को हम जब याद करते हैं, हमको कॉल करते हैं, या जब हम थक हार कर घर वापस जाते हैं और हम अपनी माँ के पास पाँच मिनट के लिए या दस मिनट के लिए भी बैठ जाते हैं, तो उन सारी समस्याओं का समाधान उनके एक ही, एक ही वाक्य में हो जाता है। वो कहती है कि जो, जो भी समस्याएं आप लोग जो फेस कर रहे हैं, आप लोगों को देखने को मिल रहा है, कोई बात नहीं, मैं यहाँ हूँ आपके लिए, सदा हूँ और सदा आपकी समस्याओं के साथ या फिर आपके साथ खड़ी हूँ। आप जो कर रहे हैं वो सही है या वो गलत है वो हमें बताती है। इसलिए माँ हमारे लिए सब कुछ है। आगे बढ़ते हैं इबान की ओर। इबान, आपका पुनः स्वागत है। आप अपनी कविता प्रस्तुत कीजिए, पुनः आमंत्रित है।
धन्यवाद मैम। ये जो कविता जिसमें मैंने लिखा है, हम जानते हैं जिस राज्य में हम रहते हैं मेघालय, वहाँ पर सत्तर प्रतिशत लोग खेती बाड़ी पर आधारित है। सो जो किसान किसान की जो ज़िंदगी है, उनकी मुश्किलें या फिर जो कठिनाइयाँ हैं, उनको देखकर उनसे प्रभाव प्रभावित होकर मैंने ये कविता लिखी है। कविता का शीर्षक है किसानों की ज़िंदगी। कविता कुछ इस प्रकार है। खेतों की धरती पर लगते किसान करते हैं मेहनत दिन रात बिना धान। मिलकर मिलती है उनकी संघर्षों की कहानी, जीवन की कठिनाइयों में भी बदल देते वो रोशनी। बुआई से लेकर कठिनाई तक हर कदम पर उनकी लगती मेहनत की चप्पल। बरसात, धूप, बर्फ, हर मौसम का साथी किसान की ज़िंदगी बिना किसी शोर शराबे की रही। खेतों की हरदम जो देखभाल करते, प्राकृतिक संसाधनों को बचाते, खुशहाली की तलाश में जूझते वो, हर दिन किसान अपनी ज़मीन को कोड़ते। धरती माता की सेवा करते वो, किसानों की मेहनत को सलाम करते वो। संघर्षों से भरी यह जीवनी कहानी, किसान हमारे देश की अनमोल धरोहर है वो। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद इबान।
इबन ने सही कहा कि किसान हमारे देश का अनमोल धरोहर है। किसान नहीं है तो हमारे घर में अनाज नहीं, किसान नहीं तो हमें, हम जो रोटी खा रहे हैं वो हमें नहीं मिलेगा, जो हम सब्जियां खा रहे हैं वो हमें नहीं मिलता। सच में किसान नहीं तो हम नहीं। बहुत बहुत धन्यवाद इबन। बहुत ही खूबसूरत कविता है, बहुत ही अद्भुत कविता है मेघालय के बारे में, जिस जगह में हम अभी मौजूद हैं मेघालय में। इसकी सुंदरता जो है, वर्षा ऋतु हो या कोई भी ऋतु हो, अगर आप यहाँ आते हैं तो आपको वो जो अद्भुत सुंदरता देखने को मिलेगी, वो एक स्वर्ग जैसा आपको महसूस होगा। तो जो भी ये कार्यक्रम देख रहे हैं, मैं आपको यही कहना चाहूँगी कि आप आइए मेघालय, इसको देखिए, इसका लुत्फ़ उठाइए, जो यहाँ का वातावरण है, जो यहाँ का खान-पान है, जो यहाँ की सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। तो यहाँ जो हमारा जो कविता सम्मेलन है, कवि सम्मेलन है युवाओं का, यहाँ के स्थानीय युवाओं का, वो यहीं पर संपन्न होता है। लेकिन मैं भी इस कार्यक्रम का हिस्सा बनना चाहूँगी, मैं भी एक कविता मैं यहाँ प्रस्तुत करना चाहूँगी और ज़्यादा लंबी नहीं है, लेकिन कुछ इस प्रकार है। कविता जो है, मैंने यहाँ सब जो बैठी हुई है, सबने, अ, जो हमारे, अ, अतिथि है, सबने हिंदी में अपनी कविता प्रस्तुत की। हिंदी का उनका, हम कह सकते हैं, हिंदी से जुड़े हुए हैं, मेघालय से होते हुए, और, अ, पढ़ा रहे हैं और हिंदी में पढ़ रहे हैं और हमारे भविष्य के अच्छे शिक्षक, शिक्षिका और प्रोफेसर्स हो, होने वाले यहाँ पर हमारे अतिथि बैठे हुए हैं। तो मैं भी इसका थोड़ा, मैं भी एक कविता प्रस्तुत करना चाहूँगी आप सभी के सामने। कविता है मेरी हिंदी भाषा। हिंदी भाषा की महिमा विश्व में अद्भुत अविरल, शब्दों की माधुर्य से भरी जैसे सुरों का तान, विचारों की सार्थकता, भावनाओं की गहराई, हिंदी भाषा की शक्ति निरंतर बढ़ती जाए। आगे कुछ इस प्रकार है। हिंदी की बोली मधुर, शब्दों की गहराई, विश्व में उन्नति बढ़ती रहे ऊंचाई। भाषा की ये शक्ति सबको जोड़ती, हर ध्वनि में भारतीयता को पिरोती। हिंदी ऐसी भाषा है जो कहीं भी जाती है, चाहे वो मेघालय हो या भारत का कोई अन्य भाग, हिंदी जो है वो हर जगह खुद को समाहित कर लेती है और खुद को वो हर जगह खुद कहीं भी जाती है, वो एक, एक नदी के समान है जो खुद को जा, उस, उस जगह को अपना बना लेती है और उस जगह के लोगों को अपना बना लेती है। और हिंदी जो है वो, अ, उम्मीद है, उम्मीद क्या अभी व्यापक हो रहा है, हमारे मेघालय में ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में हिंदी में बातें हो रही, हिंदी का प्रयोग हो रहा है। इस कार्यक्रम को हम यही अंतिम विराम देना चाहेंगे और पुनः आप सभी से मुलाकात होगी। यह दूरदर्शन मेघालय है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।